Hello everyone, welcome to my YouTube channel. This is Tapesh Yadav guys. और आज हम लोग सीखने वाले हैं TCS, tax collected at source क्या होता है, TCS कब चार्ज करेंगे, TCS किस सेक्शन में आता है और TCS गुड्स के ऊपर चार्ज करते हैं कि सर्विस के ऊपर चार्ज करते हैं, गुड्स होता क्या है, ये सारा चीज़ आज हम लोग सीखने वाले हैं कि TCS Income-tax Act किसके अंडर में आता है। तो गाइस प्लीज़ मेरे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक का बटन तो बनता है। सो लेट्स स्टार्ट गाइस। सबसे पहले हमको समझना है कि TCS होता क्या है गाइस। ओके, TCS क्या है, एक इनडायरेक्ट टैक्स है। ओके, जो Income-tax Act डिपार्टमेंट के थ्रू से आया है, Income-tax Act 1961 के थ्रू से आया है। TCS shall be collected on the consideration for the sale of any goods. TCS आप कब चार्ज कर सकते हैं? TCS जब आप सेल ऑफ एनी गुड्स, कुछ भी अगर आप गुड्स को बेचते हैं तो उसके ऊपर TCS चार्ज किया जाता है। ओके, किसी अगर सर्विस के ऊपर अगर ऑलरेडी TDS चार्ज होता है तो आप वहाँ पे TCS नहीं चार्ज कर सकते, क्योंकि already TDS is a part of indirect tax और उसके ऊपर आप TCS नहीं दे सकते, चार्ज नहीं कर सकते। ओके, तो सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930 जो हमको बताता है कि गुड्स का मतलब होता है क्या है। Goods means every kind of movable property. Okay, इनको गुड्स बोला जाता है। इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर कभी भी TCS चार्ज नहीं होता है। इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर कभी भी TCS चार्ज नहीं होता है। Okay, immovable property shall not be treated as goods. Okay, तो TCS के अंदर हम इसको चार्ज नहीं करेंगे। ओके गाइस, तो TCS Income-tax Act 1961 ने दो नए सेक्शन को ऐड किया है टू ज़ीरो सिक्स सी के अंदर में, जो अभी पहले जो हम लोग टू ज़ीरो सिक्स सी बोलते थे, अभी वहाँ पे two zero six C section one H बोलेंगे, जो Income-tax Act ने इसको फोर्स करके इसको कानून में लाया है, बिल में पास किया है। तो TCS का रजिस्ट्रेशन हम कब करवाएंगे, क्या लिमिट है? TCS का रजिस्ट्रेशन उसी टाइम करवाएंगे जब हमारा टर्नओवर 10 करोड़ से ज़्यादा है। ओके, जब हमारा प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में 10 करोड़ से ज़्यादा अगर होता है तो हमको TCS में रजिस्ट्रेशन करवाना है। अगर हम 10 करोड़ से कम का मेरा टर्नओवर है तो हम वहाँ पे TCS चार्ज नहीं करेंगे। सो नेक्स्ट TCS किसको कलेक्ट करना पड़ेगा? Under section 206C section 1A seller is liable to collect tax at source from buyer. तो TCS कौन कलेक्ट करता है? सेलर कलेक्ट करता है। किससे कलेक्ट करता है? बायर से। बायर मीन्स क्या होता है? A person who purchase any goods, okay, वो होता है बायर्स। तो seller for this purpose means उस टर्नओवर एक्सीड, जैसे मैंने आपको बोला कि जिसका turnover, uh, prescribed, uh, preceding financial year में 10 करोड़ से ज़्यादा है, उन्हीं लोगों को TCS कलेक्ट करने का हक है। Seller for this purpose means whose turnover exceed 10 crore during the financial year immediately, uh, preceding the financial year in which the sale of goods is carried out. तो अगर आपका 10 करोड़ से ज़्यादा का टर्नओवर है तो आपको TCS में क-, रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और आप लाइबल हैं चार्ज करने के लिए। TCS को कब कलेक्ट करना पड़ेगा? This is a very important question. TCS कब कलेक्ट करना पड़ेगा? TCS has to be collected at the time of receipt of such amount. Okay, अगर सपोज आपने 50 लाख से ज़्यादा कोई अगर बायर आपसे परचेस करता है तो आपको वहाँ पे TCS कलेक्ट करना, और अगर वो अमाउंट देता है तो okay, on the receipt basis के ऊपर एट द टाइम आपको TCS कलेक्ट करना है। Seller receive any amount as consideration for sale of any goods of the value exceeding rupees 50 lakhs from any single buyer. अगर 50 लैक्स से ज़्यादा अगर कुछ बायर सिंगल बायर से अगर वो गुड्स परचेस करता है या सेलर सेल करता है तो उस टाइम पर TCS कलेक्ट करना होगा। Zero point seven five, zero point seven five percent rate है। Due to corona COVID nineteen one percent से अभी 0.75% कर दिया गया, लेकिन वैल्यू जो है गुड्स का जो वैल्यू है 50 लाख से अबव होना चाहिए। अगर 50 लाख से कम होता है तो आप वहाँ पे कलेक्ट नहीं कर सकते हैं। TCS के रेट क्या है? Due to corona 0.05 percentage, 0.075% TCS का भी, अ, रेट है। ओके, ये जो रेट है, अ, thirty first March two thousand twenty one तक चलेगा। और जिसके पास पैन या आधार कार्ड नहीं है, परमानेंट अकाउंट नंबर और आधार कार्ड नहीं है, उनको 1% TCS देना पड़ेगा। With PAN and Aadhaar 0.075% T-, TCS के रेट है। तब यहाँ पे हम एक एग्जांपल समझ लेते हैं।
कि TCS में किसको रजिस्ट्रेशन करवाना है और किसको नहीं कराना है। जैसे कि suppose seller A, suppose seller A है, उसका फाइनेंशियल ईयर मतलब प्रीवियस, प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 2019-20 में उसका टर्नओवर 11 करोड़ था, तो उसको TCS में रजिस्ट्रेशन करवाना है। ओके, देन 2020-21 में 8 करोड़ हो गया, नो प्रॉब्लम, लेकिन ग्यारह, दस करोड़ से वो ज़्यादा का है, इसलिए उसको रजिस्ट्रेशन करवाना है। बायर है बी, बी खरीद रहा है कौन, बायर का ने परचेस गुड्स कौन कर रहा है, बी। टिल थर्टी सितंबर तक 23 लाख का गुड्स सेल हुआ है। ओके, देन फर्स्ट अक्टूबर से गुड्स कितना सेल हुआ, 68 लैक्स का। तो TCS जो अंडर सेक्शन 206C सेक्शन 1H के तहत 0.075% हम TCS यहाँ पे कलेक्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे 30 सितंबर तक 23 लाख का गुड्स सेल किया गया था, बट आफ्टर फर्स्ट अक्टूबर 68 लाख का गुड्स टोटली सेल किया गया। तो 68 प्लस 23 91 लैक्स का गुड्स उसने सेल किया। तो यहाँ पे हम लोग 50 लैक्स के ऊपर, 50 लाख से एक्सेस है सेल गुड्स किया है, इसीलिए वहाँ पे 50 लैक्स को माइनस करके हम लोग 41 लैक्स के ऊपर 0.075% टैक्स चार्ज करेंगे, क्योंकि यहाँ पे 50 लाख से गुड्स एक्सेस है इसीलिए। ओके, दूसरा सेक्शन क्या है, सपोज सेलर ए है, प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 8.5 करोड़ टर्नओवर था और करेंटली फाइनेंशियल ईयर में 12 करोड़ टर्नओवर था। तो बायर बी है, 30 सितंबर तक कितना सेल किया, 23 लाख, और सेल फ्रॉम फर्स्ट अक्टूबर से 68 लाख। तो यहाँ पे TCS not applicable, charge नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसका टर्नओवर 10 करोड़ से ज़्यादा नहीं है, 10 करोड़ से कम है, इसलिए यहाँ पे as a turnover in the financial year 2019-20 not exceeding rupees 10 crore. Okay, इसी तरह एग्जाम्पल 3 में क्या है, उसके प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 13 करोड़ था, then financial current financial year में 16 करोड़ का टर्नओवर था, बायर बी था, ओके, 76 लाख का उसने सेल किया था 30 सितंबर तक और फर्स्ट अक्टूबर के बाद 7 लाख का ही सेल हुआ है। ओके, तो यहाँ पे कितना हम करेंगे, यहाँ पे ओनली 7 लैक्स के ऊपर हम लोग टर्नओवर कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि 30 सितंबर तक गवर्नमेंट ने छूट दे के रखा है zero point zero seven five percent, इसीलिए तो सेवन लैक्स पे zero point seven five percent ही चार्ज होगा। अगर आप किसी सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या किसी बॉडी ऑफ अथॉरिटी से भी अगर आप, अ, कुछ गुड्स सेल करते हैं तो आप उसको TCS लाइबल नहीं है उन लोगों पे कलेक्ट करने के लिए। क्यों? क्योंकि section 206C sub section one H is not applicable if buyer is central government, state government. Okay, तो आप सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या किसी भी हाई अथॉरिटी के साथ अगर सेल ऑफ गुड्स करते हैं, ट्रांजैक्शन करते हैं, तो आप एप्लीकेबल नहीं है TCS कलेक्ट करने का। ओके, अगर आप a job worker, suppose a job worker, उसका टर्नओवर 14 करोड़ था प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में, करंट फाइनेंशियल ईयर में 12 करोड़ हो गया, तो आप इसके ऊपर भी, अ, TCS नहीं कलेक्ट करेंगे क्योंकि ऑलरेडी इसके ऊपर TDS, सर्विस के ऊपर TDS चार्ज होता है। सो आप यहाँ, अ, TDS already deducted on this transaction, so आप TCS कलेक्ट नहीं कर सकते हैं। Suppose auto dealer, auto dealer उसका टर्नओवर है 20 करोड़ और करंट फाइनेंशियल ईयर में उसका टर्नओवर है 15 crore. Okay, buying a car, B जो है बाइंग अ कार, तो आप यहाँ पे भी कलेक्ट नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि two section two zero six C sub section one F के तहत आप TCS कलेक्ट कर सकते हैं। ओके गाइस, तो ये सारा चीज़ था TDS का रेट एग्जाम्पल। अब समझते हैं हम लोग TCS कब एप्लीकेबल नहीं होगा, TCS कब हमको नहीं देना है, कब एप्लीकेबल नहीं होगा। When the turnover of the seller is less than 10 crore in the preceding financial year. आपको ध्यान रखना है कि 10 करोड़ से जिसका टर्नओवर कम है उसको वो TCS एप्लीकेबल नहीं ले सकता, TCS डिडक्ट नहीं कर सकता। Where goods are exported out of India तो भी वो TCS नहीं ले सकता। Where any TDS provision if applicable to such goods, तो आप उस पर TDS नहीं कर सकते हैं। Where the buyer if the central government, state government, embassy, high commission या फॉरेन स्टेट से अगर आप गुड्स, अ, सेल वोल करते हैं तो उसके इन लोगों के ऊपर हाई अथॉरिटी के से आप TCS कलेक्ट नहीं कर सकते हैं। Okay, where the buyer is local authority, अगर कोई बायर लोकल अथॉरिटी है और वो सेक्शन 10 सब सेक्शन 20 के अंदर आता है तो उससे भी आप TCS कलेक्ट नहीं कर सकते, TCS एप्लीकेबल नहीं होगा। अब section of TCS 206C section 1 में क्या क्या आता है? Alcoholic liquor for human consumption, tendu leaves, scrap, minerals being coal, okay, iron etcetera. तो ये सारा चीज़ है जो TCS में ऑलरेडी डाला गया है। सो, इन सब चीज़ों पे TCS एप्लीकेबल नहीं होता। होप कि गाइस आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप प्लीज़ इसको स्क्रीनशॉट लेके आप लिख भी सकते हैं कॉपी में, जिससे आपको याद रहे। Okay, TCS tax collected at source जो एक इनडायरेक्ट टैक्स है, और sale of goods section two sub section sale of goods है सेक्शन टू सब सेक्शन सेवन जो 1930 में sale of goods act pass हुआ था। ओके, अगर आप if you are buying goods of more than rupees fifty lakhs be ready to pay TCS on the same and claim the credit at the time of filing your income tax return. आप वहाँ पे अगर फिफ्टी लैक्स से ज़्यादा का अगर गुड्स परचेज कर रहे हैं तो वहाँ पे TCS पे करना। Thank you so much for watching my video.